हेलो students, कैसे हो आप सब। मैथमेटिक्स के Iss Video में आप सभी का स्वागत है और आज के Iss Video में हम inverse of matrix related most important question discuss करेंगे। इससे प्रीवियस वीडियो में हमने Matrix ka inverse कैसे निकालते हैं वो सब डिस्कस किया था। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वो जाकर भी देख सकते हैं। तो चलिए आज का ये मोस्ट important questions का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। हाँ जी स्टूडेंट, सबसे पहला मोस्ट important question हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है verify that verify that A B inverse is equal to B inverse into A inverse. सबसे पहला important question, ये एक नंबर में आपसे पूछा भी जा सकता है कि A B inverse is equal to क्या होता है, तो आपने बताना है बी इनवर्स और ए इनवर्स। ठीक है, प्रॉपर्टी का हिस्सा है ये, तो इसे भी आप याद रखें। ठीक है ना, हमारे पास इसको वेरीफाई करने के लिए दो Matrix आपको दी जाएंगी। एक Matrix हमें दे रखी है ए, जिसके एलिमेंट्स आपके पास है two three one minus four, और साथ ही एक बी Matrix भी गिवन होगी। बी Matrix स्टूडेंट आपको दे रखी है one minus two minus one and three. ये आपकी दो Matrix है स्टूडेंट। हाँ जी स्टूडेंट, क्वेश्चन में हमें क्या कह रहा है? क्वेश्चन में हमें कह रहा है कि सबसे पहले हम ए और बी को मल्टीप्लाई करेंगे, ये मल्टीप्लाई करने के बाद उसका इनवर्स करेंगे। ठीक है ना, ये हमारी हो जाएगी लेफ्ट हैंड साइड। फिर हम क्या करेंगे, बी का अलग से इनवर्स करेंगे, ए का अलग से इनवर्स करेंगे, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी दोनों वैल्यू जो है वो बराबर आनी चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ए और बी की मल्टीप्लाई कराएंगे। ए को मल्टीप्लाई कराएंगे बी से। ए की वैल्यू हमें गिवन है two three one minus four और बी Matrix भी आपको गिवन है, तो यहाँ इसको पुट कर देंगे one minus two minus one and three. ठीक है, दोनों को मल्टीप्लाई करना है। First row first column, two को मल्टीप्लाई वन से टू आएगा, फिर बीच में साइन प्लस आता है, थ्री को मल्टीप्लाई माइनस वन से माइनस थ्री। उसी तरह से first row column second, two को मल्टीप्लाई टू से यानी माइनस टू से, ये आ जाएगा माइनस फोर, बीच में साइन प्लस आता है, थ्री थ्री ज़ा नाइन। ठीक है, फिर second row column first, one को मल्टीप्लाई वन से वन आएगा और उसके बाद माइनस फोर को मल्टीप्लाई माइनस वन से तो ये प्लस फोर आ जाएगा। उसी तरह से वन को मल्टीप्लाई माइनस टू से माइनस टू और माइनस फोर को मल्टीप्लाई थ्री से माइनस के ये आ जाएगा आपके पास ट्वेल्व आ जाएगा। डायरेक्ट माइनस लिख सकते हैं, वैसे बीच में साइन हमेशा प्लस आता है। ठीक है, ये मैंने आपको समझाने के लिए लिखा था। तो चलिए सोल्व कर लेते हैं इसको। टू, ये हो जाएगा टू माइनस थ्री, ये आपका हो जाएगा फाइव, ये बचेगा फाइव और ये आ जाएगा माइनस के फोर्टीन। तो ये हमारे पास आ गया माइनस वन, फाइव, फाइव और ये माइनस के फोर्टीन। ठीक है स्टूडेंट, अब देखिए ए बी को मल्टीप्लाई कर लिया हमने और उसका अब हमें निकालना है इनवर्स। तो क्या करेंगे स्टूडेंट, अब इसे क्या कीजिए, ए बी बार बार ना लिखना पड़े इसलिए आप इसको लेट कर लीजिए सी से। अब हमने ए बी को सी मान लिया है, ठीक है ना। तो इस Matrix को हम लिख लेते हैं minus one, five, five and minus के फोर्टीन। ठीक है, अब हमें इनवर्स निकालना है। तो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया इनवर्स निकालने के लिए सबसे पहला जो स्टेप करना होता है वो है Matrix का डिटर्मिनेंट। तो इसका अब हम डिटर्मिनेंट निकालेंगे। ठीक है, डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं, माइनस वन को माइनस फोर्टीन से मल्टीप्लाई, फोर्टीन ही आएगा, फिर फॉर्मूले का माइनस देना आपको, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ये आपके पास बचेगा माइनस के eleven not equal to zero. ध्यान रखना है इनवर्स कभी भी निकालते हैं तो डिटर्मिनेंट की value not equal to zero आनी चाहिए। ठीक है, तो एक लाइन लिखनी होती है, लिखेंगे so therefore C is non singular matrix, C is non singular matrix, non singular matrix and hence C inverse exist. ठीक है, डिटर्मिनेंट का नॉट इक्वल टू जीरो आना नॉन सिंगुलर Matrix होता है और उसी में सी इनवर्स जो है वो एग्जिस्ट होगा। ठीक है, जो नेक्स्ट स्टेप मैंने आपको बताया था इनवर्स करते वक्त वो था कोफैक्टर। उसके बाद आपको निकालने हैं स्टूडेंट इस Matrix के कोफैक्टर। कोफैक्टर कैसे निकालते हैं, सी वन वन यानी इस एलिमेंट की बात हो रही है, यहाँ से ये कॉलम डिलीट और ये जिस रो में है वो रो डिलीट, बचा हमारे पास माइनस फोर्टीन। उसके बाद सी वन टू, वन और टू ऑड पोजीशन पे है, जब भी ऑड पोजीशन होती है तो माइनस जरूर लगाते हैं। वन टू यानी फर्स्ट रो कॉलम सेकंड, इस एलिमेंट की बात हो रही है ना, यहाँ से कॉलम डिलीट और ये रो डिलीट, बचा हमारे पास फाइव, तो ये माइनस फाइव आ जाएगा। उसी तरह से सी टू वन, पहले से साइन माइनस आप लगा सकते हैं, यानी इस एलिमेंट की बात हो रही है तो ये कॉलम डिलीट ये रो डिलीट, बचेगा फाइव, तो यहाँ पे लिखेंगे माइनस फाइव। उसी तरह से सी टू टू यानी इस एलिमेंट की बात हो रही है, ये कॉलम डिलीट और ये रो डिलीट, तो बचा हमारे पास माइनस के वन, अब वो माइनस वन यहाँ लिख देंगे। ठीक है स्टूडेंट, अब ये हमारे आगे कोफैक्टर, हमें निकालना है एडजॉइंट। अब next step adjoint of C, adjoint of C is equal to जो भी आपके ये कोफैक्टर आए हैं वो इसमें रख देंगे, माइनस के fourteen, minus five, minus five and minus one. ठीक है, साथ ही इसका करना है आपको ट्रांसपोज। ट्रांसपोज कैसे करते हैं, ये रो वाइज लिखा हुआ है ना एलिमेंट, इसको कॉलम वाइज लिखना है। Minus fourteen, minus five, minus fourteen, minus five, minus five, minus one, minus five, minus one, ये आपका आ गया एडजॉइंट ऑफ सी। लेकिन हमें तो क्या निकालना है, इनवर्स निकालना है। ए बी इनवर्स, इसका मतलब सी इनवर्स। तो सी इनवर्स, इनवर्स का फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, वन अपॉन सी का determinant into adjoint of C.
सारी वैल्यू हम निकाल चुके हैं, सी का डिटर्मिनेंट भी हमने निकाल रखा है माइनस के इलेवन और एडजॉइंट ऑफ सी अभी अभी हम निकाल के आए, दोनों वैल्यू यहाँ पे कर दीजिए पुट। देखिए वन अपॉन सी का डिटर्मिनेंट माइनस इलेवन था तो लिख देंगे माइनस इलेवन और एडजॉइंट ऑफ सी अभी अभी हमने निकाला माइनस के फोर्टीन, माइनस के फाइव, माइनस के फाइव और माइनस का वन। चाहे तो ये माइनस आप अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हैं तो हमें रिजल्ट मिलेगा one upon eleven, fourteen, five, five, one. ये हमारा आ गया सी इनवर्स। ठीक है स्टूडेंट, ये जो वैल्यू हमारी आई ये थी लेफ्ट हैंड साइड, यानी सी इनवर्स, यानी हमारा आ गया ए बी इनवर्स। आप इसे लिख सकते हैं ए बी इनवर्स। ठीक है स्टूडेंट, अब हमें लेफ्ट हैंड साइड लेकर के चलनी है, यानी बी इनवर्स हम फाइंड आउट करेंगे और ए इनवर्स यहाँ से फाइंड आउट करेंगे। तो चलिए बी इनवर्स करने के लिए सबसे पहले हमें फिर से वही करना पड़ेगा, बी का डिटर्मिनेंट हम निकालेंगे। तो बी हमारे पास है one minus two minus one and three, इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे। वन को मल्टीप्लाई थ्री से थ्री, फिर फॉर्मूले का माइनस देना है, माइनस वन को मल्टीप्लाई माइनस टू से तो ये आपका टू आ जाएगा, ये हमारे पास आ गया वन। ठीक है, अब हमें क्या करना है, देखिए नॉट इक्वल टू जीरो आया, इसका मतलब बी इनवर्स भी क्या होगा, एग्जिस्ट होगा। अब आपको निकालने हैं इसके कोफैक्टर्स। ठीक है, कोफैक्टर कैसे निकालेंगे, B one one, B one one यानी इस एलिमेंट की बात हो रही है, कॉलम डिलीट रो डिलीट, हमारे पास बचा थ्री, ये थ्री आ जाएगा। इसी तरह से बी वन टू, पहले से साइन माइनस देंगे क्योंकि ऑड पोजीशन है, तो यहाँ से कॉलम डिलीट और ये रो डिलीट, तो हमारे पास बचा माइनस का वन, तो माइनस वन और ये पहले से माइनस है तो ये प्लस वन हो जाएगा। अब निकालेंगे B two one, two one यानी कॉलम डिलीट रो डिलीट, क्या आएगा माइनस टू और एक माइनस हमें लगाना होता है ऑड पोजीशन की वजह से, तो ये प्लस टू हो जाएगा। इसी तरह से बी टू टू यानी इस एलिमेंट की बात हो रही है, कॉलम डिलीट रो डिलीट, तो हमारे पास बचा वन, ये देखिए वन आ गया। अब हम निकालेंगे adjoint of B. Adjoint of B में सारे एलिमेंट जितने भी आए वो रख दीजिए, ये आएगा थ्री, ये आपका आया था वन टू वन, साथ ही इसका करना है ट्रांसपोज, ट्रांसपोज करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा थ्री वन टू वन। ठीक है, ये रो थी ना, कॉलम वाइज लिख दिया, इस रो को भी हमने कॉलम वाइज लिख दिया, ये हमारे पास आ गया एडजॉइंट ऑफ बी। अब हम निकालेंगे बी इनवर्स। बी इनवर्स के लिए फॉर्मूला क्या बनेगा, वन अपॉन बी का determinant into adjoint of B. Determinant की वैल्यू हमने निकाली थी वो आई थी हमारी वन, वन अपॉन वन, और एडजॉइंट ऑफ बी हमारा आया था थ्री टू वन वन, ये हमारे पास आ गया बी इनवर्स। ठीक है स्टूडेंट, अब हमें वैल्यू निकालनी है ए इनवर्स की। हाँ जी स्टूडेंट, ए इनवर्स निकालने के लिए ए का भी हमें करना पड़ेगा डिटर्मिनेंट। तो ए Matrix हमारे पास थी टू थ्री वन माइनस फोर, इसका भी डिटर्मिनेंट हम निकाल देते हैं, टू फोर ज़ा एट माइनस एट, फिर फॉर्मूले का आपको देना है माइनस थ्री वन जा थ्री, ये हमारे पास आ जाएगा minus eleven not equal to zero, zero नहीं आया, इसका मतलब ए इनवर्स जो है एग्जिस्ट होगा, ठीक है। साथ ही आपको क्या निकालने हैं इसके कोफैक्टर्स, ठीक है, कोफैक्टर्स निकालेंगे, A one one column delete row delete minus four, A one two column delete row delete minus का वन, क्योंकि साइन चेंज होते हैं इस पोजीशन पे, ए टू वन इसकी बात हो रही है, column delete row delete minus three, उसी तरह से A two two column delete row delete, बचा हमारे पास यहाँ पे टू, तो एडजॉइंट ऑफ ए हमारा आ रहा है यहाँ से minus four minus one minus three and two, साथ ही उसका करना है ट्रांसपोज, ये आपका आ जाएगा माइनस के फोर माइनस वन और माइनस के थ्री और ये टू, ठीक है, ये आपका आ गया एडजॉइंट ऑफ ए। अब हम निकालेंगे ए इनवर्स, फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन ए का determinant into adjoint of A. तो डिटर्मिनेंट हमारा आया था माइनस के इलेवन और एडजॉइंट ऑफ ए की वैल्यू हमारी आई है माइनस के फोर माइनस थ्री माइनस वन और टू, ठीक है। अब हमें देखिए उन दोनों जो हमने निकाले थे ना, एक बी इनवर्स हमने निकाला था और अभी अभी ए इनवर्स निकाला है, दोनों को हम मल्टीप्लाई करके चेक करेंगे कि क्या इनका प्रोडक्ट ए बी इनवर्स के बराबर आ रहा है या नहीं, ठीक है ना। बी इनवर्स हमने निकाला था, उसकी वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देते हैं, तो ये वैल्यू हमारी थी three two one one, three two one one, ठीक है। और ए इनवर्स की वैल्यू हमने जो भी निकाली है वो भी हम यहाँ रख देते हैं। देखिए आप ए इनवर्स के आगे ना वन अपॉन माइनस इलेवन, तो उसे आप ना आगे शिफ्ट कर देंगे इस तरह से, वन अपॉन माइनस इलेवन, और साथ ही ए की वैल्यू पुट करेंगे minus four minus three minus one और टू। ध्यान रखिए स्टूडेंट, बी का इनवर्स आपको पहले रखना है और ए इनवर्स आपको बाद में रखना है, ठीक है ना। इसको उल्टाना नहीं है, जैसे दिया गया वैसे ही रखना आपको, तभी हमारा जो आंसर है वो वेरीफाई होगा। तो ये आपका आ गया वन अपॉन माइनस इलेवन। अब दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और ये आ जाएगा माइनस टू, थ्री थ्री ज़ा नाइन माइनस नाइन, टू टू ज़ा फोर, उसी तरह से वन को फोर से माइनस फोर और ये आ जाएगा माइनस वन, वन को मल्टीप्लाई माइनस थ्री से और वन को मल्टीप्लाई प्लस टू से। तो स्टूडेंट हमें मिलेगा माइनस वन अपॉन इलेवन और ये आ जाएगा माइनस के फोर्टीन और माइनस के फाइव माइनस फाइव और ये आ जाएगा माइनस के वन, माइनस बाहर है तो चाहो तो अंदर आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो ये आ जाएगा one upon eleven, fourteen plus five plus five plus one. तो देखिए ये हमारे पास आ गई है B inverse into A inverse की वैल्यू, ठीक है। अब ज़रा हम चेक करते हैं कि हमारी ए बी इनवर्स की वैल्यू क्या थी। तो ये थी हमारी फोर्टीन फाइव फाइव वन और साथ में वन अपॉन इलेवन। और अगर हम अपना B A B inverse check करें और ए बी हमारे पास था fourteen five five one one upon eleven. देखिए बिल्कुल वैल्यू मैच हो रही है, तो हमारा ये वेरीफाई हो गया है। हम लिखेंगे hence Hence A B inverse is equal to B inverse into A inverse. तो पहला important question था, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट important questions देखिए। हाँ जी स्टूडेंट, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू है, ये भी मोस्ट important questions है। क्वेश्चन है show that, show that A is equal to, एक Matrix आपको दे रखी है minus eight five two four, satisfy, satisfy the equation, satisfy the equation x square plus four x minus forty two is equal to zero and hence, and hence find A inverse. Most important question student, सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन, ठीक है। देखिए सॉल्यूशन करते हैं इस क्वेश्चन का, ठीक है। वीडियो को एंड तक देखना तभी चीज़ें समझ में आएंगी। तो देखिए हमें एक Matrix दी हुई है और साथ ही कह रहा है सेटिस्फाई इक्वेशन दिस, यानी हमें सबसे पहले क्या करना है, इस ए Matrix को इस इक्वेशन में क्या करना है, सेटिस्फाई करना है। जैसे ये सेटिस्फाई हो जाती है फिर इसी की मदद से हमें ए इनवर्स यहाँ से निकालना है, ठीक है स्टूडेंट। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस ए को इसमें सेटिस्फाई कराएंगे, यानी हम इसे लेट कर लेते हैं, let f of x is equal to हम लेकर चलेंगे ज़ीरो। हमें क्या करना है, ये एक तरीके से हम फंक्शन मान लेते हैं और हम फंक्शन में क्या करेंगे, यानी x की जगह पे a की वैल्यू पुट करेंगे। तो ये हमें मिलने वाला है a square plus four a और माइनस के फोर्टी टू। ध्यान रखना है हम फंक्शन में जहाँ भी x है वहाँ पे a रखेंगे और कहीं भी आपको x ना दिखाई दे उस जगह पे ध्यान रखना है आइडेंटिटी Matrix जो है मल्टीप्लाई में आएगी, यानी a square plus four a minus forty two. तो यहाँ पे आपको लगाना है आई, क्योंकि सारा क्वेश्चन जो है वो Matrix फॉर्म में ही होना चाहिए, क्योंकि हम Matrix ही कर रहे हैं तो Matrix फॉर्म में होना चाहिए। इक्वल टू में क्या चल रहा है आपके पास, जीरो चल रहा है, ये आपको लेकर के चलना है, यानी जीरो जो है वो हमारा आंसर आएगा, यानी सेटिस्फाई करने के लिए जीरो आना चाहिए ना। तो इस साइड को हम लेकर के चलेंगे और हमें जीरो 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 Matrix एक मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस इक्वेशन में देखिए हमें क्या रिक्वायरमेंट है, हमें निकालना है ए स्क्वायर। तो ए स्क्वायर निकालेंगे। ए स्क्वायर कैसे निकालते हैं, ए डॉट ए करके एक Matrix आपको लिख लेनी है, minus eight five two four, इसी को इसी से मल्टीप्लाई करेंगे, minus eight five two four कर दीजिए मल्टीप्लाई, क्या आएगा अठ बटे चौंसठ, पाँच दूनी दस, फिर अठ पंजे चालीस, माइनस के चालीस, पाँच चौके बीस, ठीक है, दो अट्ठे सोलह और चार दूनी आठ, उसी तरह से दो पंजे दस और चार चौके सोलह। ये देखिए Matrix को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिल रहा है सेवेंटी फोर, ये आ जाएगा आपका माइनस के ट्वेंटी, ये आएगा माइनस के एट और ये आपको मिल रहा है ट्वेंटी सिक्स।
ठीक है, ये हमारे पास आ गया ए स्क्वायर, ठीक है। और हमें क्या करना है, फोर ए, ठीक है, और माइनस फोर्टी टू आई, ये भी वैल्यू निकालनी है, तो हम बस इसी में कर देंगे। तो क्या करेंगे आप, A square plus four A minus forty two I, इसमें पुट करते हैं। ए स्क्वायर की वैल्यू अभी अभी हमने निकाली सेवेंटी फोर माइनस ट्वेंटी और माइनस के एट, साथ में twenty six plus four into A, A matrix आपको दे रखी है, ये इसमें लगा देंगे minus eight five two four और माइनस फोर्टी टू और आई, आई का मतलब होता है आइडेंटिटी Matrix, आपको पता ही होगा आइडेंटिटी Matrix क्या होती है, वन ज़ीरो ज़ीरो वन। ये आइडेंटिटी Matrix ना आपने इस Matrix को देख के ही ओपन करनी है। अगर ये टू बाई टू Matrix है तो ये भी आपको टू बाई टू Matrix लेनी है। अगर ये थ्री बाई थ्री का ऑर्डर है तो इसको भी आप थ्री बाई थ्री ऑर्डर में ही रखेंगे। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ से फोर को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ से फोर्टी टू को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये आ जाएगा seventy four minus twenty minus eight twenty six. Four को जैसे ही आप मल्टीप्लाई करोगे ये आ जाएगा माइनस के थर्टी टू, ये आपका बनेगा ट्वेंटी, ये आएगा एट और ये आ जाएगा सिक्सटीन, ठीक है। और यहाँ से आने वाला है forty two zero zero forty two, ठीक है। ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो ही आएगा ना। अब देखिए इन दोनों को आप कर दीजिए प्लस, देखिए seventy four plus and minus thirty two, seventy four minus thirty two, ये आपके पास बचेगा टू और ये आएगा फोर फोर्टी टू आ रहा है, minus twenty and plus twenty zero, minus eight plus eight, ये भी आपके पास ज़ीरो आएगा, ट्वेंटी सिक्स प्लस सिक्सटीन ये आपके पास हो जाएगा पूरे फोर्टी टू, और साथ में माइनस में भी देखिए चल रहा है forty two zero zero forty two, ठीक है। तो देखिए सारा आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है ज़ीरो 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 ज़ीरो, ठीक है ना। तो हमारी ये Matrix जो है वो ज़ीरो आनी चाहिए थी। इसका मतलब हुआ ये जो Matrix हमें दी हुई है ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाई है, ठीक है ना। आप लिखेंगे हेंस सेटिस्फाई, हेंस सेटिस्फाइड, ठीक है। अब स्टूडेंट आपको क्या करना है, सबसे पहला स्टेप तो था कि हमें इस Matrix को इस इक्वेशन में सेटिस्फाई कराना है। उसके बाद अगर सेटिस्फाई हो जाए तो हमें इनवर्स की वैल्यू भी निकालनी है, यानी ए इनवर्स भी निकालना है, इस Matrix का इनवर्स निकालना है। तो काफ़ी स्टूडेंट क्या करते हैं, इसको उस तरीके से करते हैं कोफैक्टर निकाल के, एडजॉइंट निकाल के। तो आपने वैसे नहीं करना, अगर हमें इक्वेशन दे रखी है ना तो इसका इस्तेमाल करना है, इसका इस्तेमाल करके ही हम ए इनवर्स निकाल लेंगे। कैसे निकालना है वो आप स्टेप देखिए। देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे to find, to find A inverse, ठीक है, टू फाइंड ए इनवर्स। किस इक्वेशन से हमें निकालना है, इक्वेशन हमारे पास थी जिसमें हमने ए पुट किया था ना, वो वाली इक्वेशन आपको लेनी है। इक्वेशन थी A square plus four A minus forty two I is equal to zero. इस इक्वेशन का यूज़ करके हमें ए इनवर्स निकालना है। तो क्या करेंगे स्टूडेंट, नया स्टेप आ रहा है, यहाँ स्टार स्टार बना लीजिए, इंपॉर्टेंट है। क्या करेंगे, लिखेंगे pre multiplying, pre multiplying by A inverse on both sides, on both sides, यानी इस इक्वेशन को आपको प्री मल्टीप्लाई कराना है ए इनवर्स से, ठीक है स्टूडेंट। देखिए दो तरह की मल्टीप्लाई होती है, एक प्री मल्टीप्लाई और एक होती है पोस्ट मल्टीप्लाई। प्री मल्टीप्लाई में हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को आगे की तरफ से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, और पोस्ट मल्टीप्लाई में होता है अगर हम इक्वेशन को पीछे से मल्टीप्लाई करने जा रहे हो, ठीक है ना। तो दोनों मल्टीप्लाई होती है, इसमें अभी प्री मल्टीप्लाई आप देखिए कैसे करेंगे। देखिए ए इनवर्स को इस पूरी इक्वेशन से मल्टीप्लाई कीजिए, यानी आगे से करना है तो ए स्क्वायर के ही आगे शिफ्ट होगा ऐसे। उसी तरह से इसे भी मल्टीप्लाई करना है, फोर ए इनवर्स ए, ध्यान रखिए कांस्टेंट की तरफ नहीं आएगा मल्टीप्लाई, सिर्फ Matrix, Matrix से ही मल्टीप्लाई होगी ना। ध्यान रखिए ए Inverse matrix है ना, ए इनवर्स को ही हम मल्टीप्लाई करा रहे हैं, तो ये सिर्फ Matrix के साथ जाके ही एडजस्ट होगी। तो जैसे हमने इसके साथ लगाया, इसके साथ लगाया, इसी तरह से माइनस फोर्टी टू ऐसे ही रहेगा और मल्टीप्लाई होगा सिर्फ आई से, इस तरह से। और ऑन बोथ साइड लिखा है तो ज़ीरो को भी आप मल्टीप्लाई करेंगे ए इनवर्स से, ठीक है ना, सॉरी इस तरह से लिखेंगे ए इनवर्स इंटू ज़ीरो, क्योंकि प्री मल्टीप्लाई हो गया है तो मल्टीप्लाई आगे से होनी चाहिए, ठीक है। पोस्ट मल्टीप्लाई में बस इसके पीछे आपको लिखना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे स्टूडेंट, देखिए इसके पास है ए स्क्वायर, तो हम इसको इस तरह से लिखेंगे ए इनवर्स इंटू ए, और एक ए जो बचा उसको बाहर लिख देंगे इस तरह से, plus four A inverse into A, इसको अलग ब्रैकेट में बना लीजिए, minus forty two A inverse into I, इसे अलग ब्रैकेट में बना लीजिए। और आपको पता है ज़ीरो को किसी भी मल्टीप्लाई करें तो वो आपको ज़ीरो ही आएगा, यानी ओ Matrix यानी ज़ीरो Matrix है, ये एज इट इज़ रहेगा, ठीक है। अब आपको स्टूडेंट क्या करना है, कुछ फॉर्मूलाज याद करने हैं, ठीक है ना, कुछ फॉर्मूलाज याद कर लीजिए, ये प्रॉपर्टी का हिस्सा है, ठीक है। ध्यान रखिए कभी भी हमारे पास ए आई कहीं भी दिखे, ए आई यानी किसी भी Matrix के साथ कभी भी कोई आइडेंटिटी Matrix मल्टीप्लाई होती है ना, तो पलट के वो ए ही आता है, ठीक है ना। एक तो प्रॉपर्टी ये आपको याद रखनी है। दूसरी प्रॉपर्टी जो है वो है कभी भी ए इनवर्स ए से मल्टीप्लाई हो तो वो आपके पास आई आएगा। आपने देखा होगा जब ए इनवर्स हमने स्टार्ट करा ना, आप अपनी बुक में चेक करेंगे तो काफ़ी सारे प्रूफ दैट भी हैं इसके ऊपर, काफ़ी आपने प्रूफ दैट किए भी होंगे कि ए इनवर्स को ए से मल्टीप्लाई करके आई आता है। अगर नहीं किया तो आप करके देखिए हमेशा आएगा, ठीक है ना। या फिर ऐसा हो जाए कि हम ए को पहले रखें और ए इनवर्स को बाद में रखें, तो आप ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे तब भी आपका आई आएगा। एक प्रॉपर्टी तो आपको ये याद रखनी है, ठीक है ना। उसके बाद एक प्रॉपर्टी ये है कि अगर हम ए इनवर्स को आई से मल्टीप्लाई करें तो वो हमें ए इनवर्स ही मिलेगा। जैसे इसमें देखिए आइडेंटिटी Matrix जब भी किसी Matrix से मल्टीप्लाई होती है तो वो खुद ब खुद Matrix ही आ जाती है। तो ये भी Matrix है और ये भी Matrix है, लेकिन ये आइडेंटिटी है, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो ए इनवर्स ही आएगा। तो ध्यान रखिए इसे इग्नोर मत कीजिए स्टूडेंट, इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं, इसे याद रखना है। अब देखिए इसमें हमें अप्लाई करने वाले हैं, तो देखिए A inverse into A, A inverse into A किसके बराबर है, आई के बराबर है, तो यहाँ पे हम आई लिखेंगे, आई ए Plus four A inverse into A, A inverse into A, इसकी जगह पे भी आ जाएगा यहाँ पे I minus forty two A inverse I, ये भी क्या हो जाएगा आपका A inverse equals to zero, यानी ओ Matrix. देखिए A inverse into I equal to A inverse, तो हमने इसकी जगह पे लिख दिया ए इनवर्स। ठीक है, अब आपको क्या करना है, देखिए आई ए, आई ए या ए आई, एक ही बात है, ए हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा ये A plus four I minus forty two A inverse equals to zero, ये माइनस का है, इसको उठा के उधर ले जाइए, ये बचेगा A plus four I is equal to minus उधर जाके प्लस हो जाएगा फोर्टी टू ए इनवर्स। ठीक है स्टूडेंट, अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ए Matrix की वैल्यू पुट कर दीजिए जो आपको स्टार्टिंग में दी हुई थी। ठीक है, देखिए यहाँ से ए इनवर्स बड़े आसानी से निकल जाएगा, बस ए की वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिए। ए हमारे पास क्या था, minus eight five two four plus four और साथ में आइडेंटिटी Matrix यानी वन जीरो जीरो वन, उसी तरह से फोर्टी टू ए इनवर्स। ठीक है, यहाँ से फोर को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, ये हमारे पास आएगा minus eight five two four, ये तो ऐसे ही रहेगा ना, फोर को जैसे ही अंदर मल्टीप्लाई करेंगे फोर जीरो जीरो फोर, और इक्वल में हमारे पास चल रहा है फोर्टी टू इंटू ए इनवर्स। तो जैसे आप इन्हें ऐड करेंगे आ जाएगा minus eight plus four minus four, five plus zero, five plus zero five and two plus zero two and four plus four, ये आपका आ जाएगा एट, इक्वल में forty two A inverse. Forty two को डिवाइड में ले जाएंगे तो डिवाइड में कैसे लेके जाएंगे, so therefore A inverse one upon forty two, ये आपका आ जाएगा minus four five two eight, ये आपका आ गया ए इनवर्स। तो देखिए स्टूडेंट, इस तरह से ए इनवर्स आपको फाइंड आउट करना है, यानी कभी भी हमारे पास ए की वैल्यू दे रखी हो और साथ में इक्वेशन है तो पहले इक्वेशन में इसको सेटिस्फाई कराएंगे, सेटिस्फाई कराने के बाद ए इनवर्स निकालेंगे। किस तरह से, टू फाइंड हेडिंग डाल के प्री मल्टीप्लाई कराना है ए इनवर्स से, साथ में प्रॉपर्टी अप्लाई होगी, अप्लाई करने से हमें ए इनवर्स दिख जाएगा, वैल्यू पुट करके आपको ए इनवर्स निकाल देना है। तो ये प्रोसेस है स्टूडेंट, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, यह भी आप अच्छे से लगा लेंगे। चलिए स्टूडेंट, अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपको ऐसे ही बता देता हूँ, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी इसलिए मैं आपको यहीं समझा देता हूँ, आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपके प्रूफ that निकलने चालू हो जाएंगे। देखिए स्टूडेंट, कई क्वेश्चनों में हमें क्या पूछा जाएगा, वो दे देगा आपको if A is equal to एक Matrix गिवन होगी, वो Matrix चाहे टू बाई टू की हो चाहे वो थ्री बाई थ्री की हो, ठीक है, कोई Matrix हमें गिवन होगी और हमें प्रूफ करना होगा, prove that Prove that A inverse A is equal to I three या आई टू, ठीक है। ये स्टूडेंट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आसान होते हैं, इस टाइप का क्वेश्चन आप कर लेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, ए इनवर्स निकाल लेंगे। ए इनवर्स कैसे निकालना है, वो पुराने वाले तरीके से कि पहले आप डिटर्मिनेंट निकाल लेंगे, कोफैक्टर निकाल लेंगे, एडजॉइंट निकाल लेंगे, फिर इनवर्स निकाल लेंगे। इनवर्स निकालने के बाद आप इस ए को इससे मल्टीप्लाई करेंगे, आपका आंसर आई थ्री आएगा। और अगर ये Matrix टू बाई टू की है तो वो आई टू आएगा, यानी कि वन जीरो जीरो वन, ठीक है ना। थ्री बाई थ्री की है तो one zero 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 one zero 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 one, ये इस तरह से आएगा। ये प्रूफ दैट भी आपको कर लेना, मैंने इसलिए नहीं कराया, टाइम वेस्ट होता, आप इसको अपने आप करेंगे तो आ जाएगा, ठीक है। एक ये प्रूफ दैट, और कई बार हमें प्रूफ दैट इस तरह से भी पूछा जा सकता है, इफ़ ए, उसी तरह से एक Matrix गिवन होगी आपको, Matrix गिवन होगी और प्रूफ हमें करने को आ जाएगा, proof A inverse is equal to A का ट्रांसपोज, ठीक है ना। हम क्या करेंगे, एक Matrix का इनवर्स करेंगे और इनवर्स करेंगे, जो भी इनवर्स आएगा और दी हुई Matrix का हम ट्रांसपोज करेंगे, दोनों को चेक करके देखेंगे वो बराबर आ जाएगा। तो इस टाइप के प्रूफ दैट भी आप कर लेंगे, ठीक है। और एक और तीसरे टाइप का प्रूफ दैट मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, इफ़ ए, उसी तरह से एक Matrix हमें गिवन होगी और प्रूफ हमें करने को आएगा, प्रूफ दैट इस तरह से हमें से पूछा जा सकता है कि मान लीजिए ए इनवर्स है और यहाँ पे कुछ इक्वेशन दी होगी A square minus four A plus fourteen I, इस तरह से, यानी ये तो हो जाएगी हमारी left hand side, A inverse आप निकाल लेंगे, ये लेफ्ट हैंड साइड हो जाएगी, और आप क्या करेंगे ए स्क्वायर निकाल लेंगे और ए की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे और फोर्टीन आई, यानी इस पोर्शन को भी आप सोल्व करेंगे जैसे हमने इस क्वेश्चन में किया था। देखिए इस तरह से, ये देखिए A square plus four A minus fourteen I, इसमें आप पुट करेंगे ना सारी, तो आपकी एक Matrix आएगी। तो एक Matrix यहाँ से आ जाएगी और एक Matrix ए इनवर्स को करके आएगी, वो दोनों बराबर आएंगी, तो हेंस प्रूफ्ड। इस तरह के क्वेश्चन भी आपको कर लेने आसान है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक है स्टूडेंट। तो चलिए स्टूडेंट आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.